गुड मॉर्निंग प्यारे बच्चों, कैसे हैं? उम्मीद करता हूँ ठीक होंगे। आज हम कक्षा तीसरी का पाठ पढ़ेंगे। यह है मेरा परिवार। पहला पाठ है। बच्चों, इस पाठ को शुरू करने से पहले हम मिलकर एक कविता गाते हैं। आप मेरे साथ इस कविता को मिलकर गाएँ। कविता का शीर्षक है प्यारा घर। अपना घर है सबको प्यारा, यह देता है हमें सहारा। अपना घर है सबको प्यारा, यह देता है हमें सहारा। माता पिता यहाँ पर रहते, माता पिता यहाँ पर रहते, कष्ट हमारे हित में सहते, कष्ट हमारे हित में सहते। राजा रानी कह बुलाते, राजा रानी कह बुलाते, बहुत प्यार से गले लगाते, बहुत प्यार से गले लगाते। चले यहाँ पर राज हमारा, चले यहाँ पर राज हमारा, अपना घर है प्यारा प्यारा, अपना घर है प्यारा प्यारा। तो बच्चों, ये कविता कैसी लगी आपको? तो उम्मीद करता हूँ कि ये कविता आपको पसंद आई होगी। अच्छा बच्चों, ये बताओ तुम्हें अपना घर अच्छा क्यों लगता है? तो आपको जो अपना घर है वो अच्छा क्यों लगता है, ये आपने बताना है। अब बच्चों देखिए, आपको सामने एक चित्र दिखाया गया है और चित्र में एक घर दिखाया गया है। इस पर लिखा है मेरा घर। अब ये चित्र बना हुआ है और इस चित्र पर घर के सदस्यों के नाम लिखने हैं आपने और उनसे तुम्हारा क्या रिश्ता है वो लिखना है। अब यहाँ पर घर के सदस्यों के नाम, आप यहाँ पर घर के सदस्यों के नाम लिखेंगे और उनसे तुम्हारा क्या रिश्ता है। अब जैसे किसी बच्चे के पिताजी का नाम मान लीजिए रामपाल है, तो वो यहाँ पर अपने पिताजी का पहले यहाँ नाम लिखेगा श्री रामपाल और उनसे उसका रिश्ता हो गया पिताजी। इसी तरह से माताजी का नाम आरती देवी मान लीजिए किसी की माताजी का नाम, तो यहाँ पे आरती देवी लिख देंगे और यहाँ पर उसका रिश्ता माताजी। इसी तरह से किसी के भाई का नाम अरुण है तो वो यहाँ पर अरुण लिख देगा और यहाँ पर उससे अपना रिश्ता लिख देगा भाई। तो इस तरह से आपने अपने खुद के परिवार के सदस्यों के नाम लिखकर करने हैं यहाँ पर। इसलिए मैं किसी का नाम नहीं लिख रहा हूँ क्योंकि ये प्रश्न ऐसा है, इसमें हर बच्चे के परिवार के सदस्यों के नाम अलग-अलग हैं, तो इसलिए मैं यहाँ पर कोई नाम नहीं लिख रहा हूँ। तो सभी बच्चे यह कार्य स्वयं करेंगे और अपने घर के परिवार के सदस्यों के नाम लिखेंगे और उधर सामने उसके उनसे जो उनका रिश्ता है वो उनके पिताजी हैं, माताजी हैं, भाई है, बहन है, जो भी है वो यहाँ पर लिखेंगे। अब आगे बढ़ते हैं बात परिवारों की। अब परिवारों की बात करेंगे। अब सबसे पहले आप ऊपर ये दो चित्र भी ध्यान से देखिए, ये आशा का परिवार है और ये शिवानी का परिवार है। अब आशा का परिवार काफी छोटा है और शिवानी का परिवार काफी बड़ा है। तो अब ये ये पंक्तियां पढ़ते हैं जो लिखी हुई है। आशा तीसरी कक्षा में पढ़ती है। तो आशा कौन सी कक्षा में पढ़ती है? तीसरी में। उसके परिवार में माँ, पिताजी व एक छोटी बहन है। तो आशा के परिवार में कौन कौन है? एक तो आशा स्वयं है, एक उसकी माँ है, पिताजी हैं और एक उसकी छोटी बहन है। उसकी सहेली शिवानी, अब ये इसकी सहेली है शिवानी। तो शिवानी ने बताया कि उसके परिवार में दादा दादी, मम्मी पापा, चाचा चाची, एक बहन और एक भाई है। ये देख सकते हैं, पीछे मम्मी पापा खड़े हैं, ये चाचा चाची खड़े हैं, एक भाई है, एक बहन है। तो अब चित्र देखो और लिखो। हमें ये चित्र देखना है और लिखना है। आशा के परिवार में कौन कौन है? अब आशा के परिवार में कौन कौन है ये बताया था आशा ने, इस पंक्ति में बताया था आशा ने कि उसके परिवार में माँ, पिताजी व एक छोटी बहन है। तो यहाँ पर हम लिख देंगे आशा के परिवार में माँ, पिताजी व एक छोटी बहन है। अब दूसरा प्रश्न ध्यान से देखेंगे। शिवानी के परिवार में ऐसे कौन से सदस्य हैं जो आशा के परिवार में नहीं हैं? इस प्रश्न को ध्यान से देखना। आपने उन सदस्यों के नाम लिखने हैं जो आशा के परिवार में नहीं है। अब माँ पिताजी आशा के परिवार में आ चुके हैं, इसलिए आपने माँ पिताजी को दोबारा से नहीं लिखना है। एक बहन आ चुकी है तो बहन को आपने दोबारा से नहीं लिखना है। तो अब जो बचे हुए हैं वो लिखने हैं आपने, जैसे दादा दादी, चाचा चाची और ये भाई बचे हुए हैं, तो आपने ये लिखना है सिर्फ। तो शिवानी के परिवार में ऐसे कौन से सदस्य हैं जो आशा के परिवार में नहीं है? तो आशा के परिवार में दादा दादी नहीं है, चाचा चाची भी नहीं है और भाई भी नहीं है। तो आपने ये लिखना है आंसर में, दादा दादी, चाचा चाची व एक भाई। तो अब आगे इस पाठ में बढ़ते हुए, आशा आज बहुत खुश है। वह अपने परिवार के साथ गांव में दीपावली अर्थात दिवाली मनाने जा रही है। गांव में उसके दादा दादी, ताऊ ताई व उनका बेटा वैभव और बेटी मोना रहते हैं। आशा का परिवार जब गांव पहुंचा तो सब खुश हुए। सभी ने बड़ों के पैर छुए। आशा को दादी ने प्यार से गले लगाया और कहा, मेरी प्यारी बेबी, मैं तो तुमसे बहुत दिनों बाद मिल रही हूं। ऐसा करो, अब क्या करना है आपने, सही वाक्य पर ये इस तरह ठीक का निशान लगाओ और गलत वाक्य पर ये क्रॉस का निशान लगाना है। अब ये वाक्य दिया हुआ है, पहला वाक्य, प्रथम वाक्य जो है हमारे पास, दादी ने आशा को प्यार से मुन्नी कहा। अब आपने ऊपर पंक्ति में देखा, दादी ने जब प्यार से उसको गले लगाया तो क्या कहा? मेरी प्यारी बेबी। तो ये वाक्य गलत है या सही? तो ये वाक्य गलत है। तो इसलिए यहाँ पर हम इस बॉक्स के अंदर क्रॉस का निशान लगा देंगे। उसके बाद दूसरा वाक्य देखेंगे, आशा के दादा दादी गाँव में रहते हैं। तो आशा के दादा दादी गाँव में रहते हैं, आपने ये पूर्व पढ़ा, गाँव में उसके दादा दादी रहते हैं, तो इसका ये वाक्य सही है, तो इसलिए इस पर हम टिक का निशान लगा देंगे। अगला वाक्य देखिए, शिवानी के परिवार में चाचा चाची साथ रहते हैं।
तो हमने देखा तो पाठ के शुरू में कि शिवानी जो है उसके परिवार में चाचा चाची साथ में रहते हैं तो इसलिए ये वाक्य ठीक है तो यही सही का निशान लगा देंगे। उसके बाद देखिए अगला वाक्य, शिवानी दिवाली मनाने गाँव नहीं गई। अब हम ने पाठ में ये लाइनें पढ़ी तो आशा दिवाली मनाने के लिए गाँव गई है, लेकिन उसकी सहेली गाँव में दिवाली मनाने गई, इसका ऐसा कहीं ज़िक्र नहीं है तो इसलिए हम यही मानेंगे कि शिवानी दिवाली मनाने के लिए गाँव नहीं गई तो ये वाक्य ठीक है।
आशा परिवार के साथ रसोई घर में, रसोई घर से भोजन की महक आ रही थी। दादी जी ने सभी को भोजन करने के लिए बुलाया। सभी हाथ धोकर इकट्ठे भोजन करने लगे। भोजन में बाजरे की रोटी, साग, चटनी, चूरमा और लस्सी थी। आशा ने थाली में थोड़ा सा चूरमा छोड़ दिया। दादाजी ने कहा, यह अच्छी बात नहीं है, हमें थाली में उतना ही खाना लेना चाहिए जितनी भूख हो। तो आपने देखा कि आशा जो थी वो उनकी रसोई में बहुत अच्छा खाना बन रहा था, महक आ रही थी। दादाजी ने भोजन के लिए बुलाया, सभी लोग तो हाथ धोकर भोजन खाने के लिए पहुँचे। तो हमें अपने इससे पता लगता है कि हमें भोजन खाने से पहले हाथ धोने चाहिए। और भोजन में बाजरे की रोटी, साग, चटनी, चूरमा, लस्सी बने हुए थे, तो ये सब। और आशा ने थाली में थोड़ा सा चूरमा छोड़ दिया।
दादाजी ने कहा कि अच्छी बात नहीं है, जित हमें उतना ही खाना लेना चाहिए जितने की हमें भूख है। तो ऐसा करें, अब ये खाली स्थान है, ये जो हमने ऊपर ये पंक्तियां पढ़ी है उन्हीं के आधार पर हमने इनके उत्तर देने हैं। थाली में खाना झूठा, अब यहाँ खाली स्थान है, चाहिए, रिक्त स्थान जो है, अब इसमें क्या भरना है, हमारे पास दो विकल्प दे रखे हैं, छोड़ना और नहीं छोड़ना। थाली में खाना झूठा छोड़ना चाहिए या नहीं छोड़ना चाहिए। अभी आपने ऊपर पढ़ा कि दादाजी ने क्या कहा कि खाना छोड़ना अच्छी बात नहीं है, तो हमें थाली में खाना नहीं छोड़ना चाहिए, तो थाली में झूठा खाना नहीं छोड़ना चाहिए। हमें भोजन रिक्त स्थान करना चाहिए। अब यहाँ पर रिक्त स्थान में क्या आएगा, हाथ धोकर करना चाहिए या बिना हाथ धोए करना चाहिए? तो हमें भोजन हाथ धोकर करना चाहिए, तो हाथ धोकर लिखेंगे हम यहाँ पर, हमें भोजन हाथ धोकर करना चाहिए। हमारे घर में खाना रिक्त स्थान है यहाँ पर बनाया जाता है। अब कहाँ पर बनता है हमारे घर में खाना, रसोई घर में या कमरे में? तो सभी के घर में जो खाना है वो रसोई घर में बनाया जाता है, तो इसलिए यहाँ पर आएगा रसोई घर। हमारे घर में खाना रसोई घर में बनाया जाता है। परिवार के सब लोग ने भोजन में रिक्त स्थान खाया। अब परिवार के सब लोगों ने भोजन में, यहाँ पर खाली जगह है, खाया। क्या खाया? चूरमा खाया या हलवा? तो आशा ने भी चूरमा बचाया था, तो हलवे का कहीं जिक्र नहीं है ऊपर, तो हम यहाँ पर क्या लिखेंगे, चूरमा। तो परिवार के सब लोगों ने भोजन में चूरमा खाया, तो यहाँ पर चूरमा लिख देंगे और इस तरह से ये हमारा जो कार्य है वो पूर्ण हो जाएगा। और अब आगे बढ़ते हैं, इसमें अभ्यास कार्य साथ के साथ दे रखे हैं आपके परिवेश अध्ययन में। आदतें अपनी अपनी। गांव के गोपी चाचा की यह आदत है कि वह हर बात कहने के बाद हैं जी जरूर कहते हैं। भोलू दादा हंसते समय ताली बजाते हैं, यह उनकी खास आदत है। तो गोपी चाचा की आदत है कि वो हर बात के बाद हैं जी कहते हैं और, और भोलू दादा हंसते हुए ताली बजाते हैं। गोपी चाचा ने कहा, आशा तुम्हारी शक्ल तो तुम्हारे दादा से मिलती है। हैं जी। भोलू दादा बोले, आरती के बाल भी तो अपने पिता की तरह घुंघराले हैं। तो आरती के बाल अपने पिता की तरह घुंघराले हैं, और आशा की शक्ल अपने किससे मिलती है? अपने दादाजी से। क्या तुम्हारे परिवार में भी किसी सदस्य की कोई खास आदत है? अगर हाँ, आपका आंसर हाँ है तो किसकी? तो उनका नाम लिखना है। जैसे आपके पिताजी में कोई खास आदत है तो अपने पिताजी का नाम लिखेंगे। उस, उसकी तरह अभिनय करके दिखाओ। अब अभिनय आप करके यहाँ पर तो दिखा नहीं सकते हैं, लेकिन आपने उसकी तरह एक्टिंग करनी है। ये कक्षा में करवा कर देखी जा सकती है कि आप अपने पिताजी की नकल करें, कोई खास आदत उनकी जो है। उसके बाद हम आगे बढ़ते हुए अब आपने चित्र को देखना है और बताना है। आशा और आरती, ये आरती है और ये आशा है। अपने माँ पिताजी व दादाजी से क्या क्या मिलता जुलता है। अब जो आरती है, इसकी, इसके जो बाल हैं ये अपने पिताजी की तरह घुंघराले अपने पिताजी से मिलते हैं, और जो ये आशा है इसकी शक्ल अपने दादाजी से मिलती है। इसके अलावा जो इसकी आंखें हैं ये भी अपने पिताजी से मिलती हैं, ये होंठ हैं ये इसके अपने माताजी से मिलते हैं। तो इस तरह से आप देखेंगे कि आपने ढूंढना है कि इनसे क्या-क्या मिलता है। और आपके पिताजी और माताजी के साथ क्या तुम्हारी आंखें, बाल, नाक, चाल, जो चलने का अंदाज है, आवाज या कोई अन्य चीज आदि तुम्हारे परिवार के किसी सदस्य से मिलती जुलती है। परिवार के किसी सदस्य का मतलब तुम्हारे चाचा जी, ताऊ जी, दादाजी, किसी भी सदस्य से मिलती जुलती है। यदि हाँ तो तालिका में लिखना है। जैसे परिवार के सदस्य में यहाँ आपके पापा आ सकते हैं, चाचा, दादा, माँ, भाई, बहन, कोई भी आ सकता है। क्या मिलता जुलता है, जैसे पापा के साथ आंखें मिलती हैं तो आप आंखें लिखेंगे। इसी तरह माता जी के साथ कोई आ, बाल मिलते हैं तो यहाँ पे बाल लिख देंगे। तो यहाँ पर ये सभी बच्चों का उत्तर अलग-अलग हो सकता है, इसीलिए हम यहाँ पर कोई उत्तर नहीं लिख रहे हैं और इसलिए हम सिर्फ आपको एक निर्देश दे रहे हैं, समझा रहे हैं, बाकी आपने ये कार्य स्वयं करना है। बातें दीदी से। आशा की मोना दीदी से खूब बनती है। वह अपने स्कूल की सारी बातें मोना दीदी को बताती है। उसने दीदी से रंगोली बनाना भी सीखा है। तो जो अपनी बातें हैं वो आशा दीदी, आशा जो है वो अपनी मोना दीदी को बताती है। तो और उनसे उन्होंने क्या सीखा है? रंगोली बनाना। तुमने अपने परिवार में किससे क्या सीखा है? आपने अपने परिवार में किसी से कुछ बनाना सीखा है? कोई कागज की टोपी, कोई कागज की कश्ती बनाना सीखा है तो आप यहाँ लिख सकते हैं। और किससे सीखा है वो भी लिख सकते हैं। जैसे आपने अपने पापा से सीखा, मम्मी से, भाई से, तो वो आप यहाँ पर लिख सकते हैं।
इसमें अध्यापक का नाम नहीं लिखना है, आपने अपने परिवार के सदस्य का नाम लिखना है। तुमने अपने परिवार में जो चीज़ आपने परिवार से सीखी है, तुम अपने मन की बातें किससे करते हो? आप अपने मन की बातें जब आप दुखी होते हैं, परेशान होते हैं या आप उनमें कोई चिंता होती है तो आप अपने मन की बातें किससे खुल के करते हैं तो आपने वो यहाँ पर लिखना है। उस व्यक्ति का नाम लिखना है या उस परिवार के सदस्य का नाम यहाँ पर लिखना है। जब तुम नाराज़ होते हो तो किसके पास जाते हो? अब देखिए, कई बार क्या होता है, हमारी कोई जिद पूरी नहीं होती बच्चों की तो वो नाराज़ हो जाते हैं तो ऐसे में वो किसके पास जाते हैं? ज़्यादातर बच्चे अपने दादा दादी के पास जाते हैं या अपनी माँ के पास जाते हैं तो आपने यहाँ पर लिखना है, जब तुम नाराज़ होते हो तो किसके पास जाते हो? तो ये भी सभी बच्चों के उत्तर अलग अलग हो सकते हैं तो इसलिए यहाँ पर हम कोई उत्तर नहीं लिख रहे हैं तो ये बच्चों ने स्वयं कार्य अपनी नोटबुक में करना है। आई दिवाली, क्योंकि आशा अपने घर पे दिवाली मनाने के लिए आई थी गाँव में तो दिवाली आई है। आशा के परिवार ने मिलकर घर की सफ़ाई की, वैभव बाज़ार से पटाखे खरीदने की जिद करने लगा। मोना दीदी ने कहा, इस बार हम पटाखे नहीं छोड़ेंगे, पटाखों के शोर से कानों को नुकसान होता है। इनसे निकलने वाले धुएँ से सांस लेने में दिक्कत होती है। इसके बाद सबने घर की सजावट की। पड़ोस की सीमा चाची ने मिठाइयाँ बनाने में उनकी मदद की। रात को दिए जलाए और पूजा की। इसके बाद सबने मिलकर खाना बनाया। तुम्हारे परिवार में कौन कौन से त्योहार मनाए जाते हैं? तो यहाँ पर सभी के परिवार में लगभग समान त्योहार मनाए जाते हैं। तो यहाँ पर आप लिख सकते हैं दिवाली, होली, रक्षाबंधन, दशहरा। तो इस तरह से आप त्योहारों के नाम लिख सकते हैं जो भी आपके परिवार में मनाए जाते हैं। तुम्हारे घर में त्योहारों पर खाने की कौन कौन सी चीजें बनती हैं? अब जैसे घर में पकोड़े, हलवा, पूरी या अन्य कोई भी मिठाई, लड्डू वगैरह जो भी तुम्हारे घर में त्योहारों के दिन बनाया जाता है, उन चीजों का आपने यहाँ पर नाम लिखना है। तुम अपने पड़ोसियों के साथ मिलकर जो त्योहार मनाते हो उनके नाम लिखो। तो अपने पड़ोसियों के साथ जो मिलकर त्योहार मनाते हो, जैसे होली है या दिवाली है या कोई अन्य त्योहार है, जैसे तीज पे झूला डालते हैं और सभी झूलते हैं, तो इस तरह से आप अपने पड़ोसियों के साथ जो त्योहार मिलकर मनाते हैं उन त्योहारों के यहाँ पर आपने नाम लिखने हैं। पड़ोसियों के नाम नहीं लिखने हैं आपने, कभी आप पड़ोसियों के नाम लिखने शुरू कर दो, आपने त्योहारों के नाम लिखने हैं।
दिवाली के दूसरे दिन भैया दूज था। आशा की बुआ जी, फूफा जी व उनके बच्चे भी आए थे। बुआ जी ने ताऊ जी व पिताजी का तिलक लगाया। आशा ने वैभव को तिलक लगाया और मिठाई खिलाई। ये भाई दूज के त्योहार होता है। इस दिन जो बहनें होती हैं वो अपने भाइयों को तिलक करती हैं। तो यहाँ पर आप कुछ सोचो और लिखो। दिए गए रिश्तों के नाम लिखो। अब यहाँ पर कुछ रिश्ते लिखे हुए हैं और उन रिश्तों के नाम बताने हैं। जैसे पिताजी के पिताजी, मतलब जो आपके पापा हैं उनके पापा को आप क्या कहते हैं? दादाजी। इसी तरह से पिताजी की माताजी, जो आपके पिता की मम्मी हैं उनको आप क्या कहते हैं? दादी जी। तो यहाँ पर हम लिख देंगे दादी जी। पिताजी के बड़े भाई, तो पिताजी के जो बड़े भाई हैं उनको हम क्या बोलते हैं? ताऊ। और इसी तरह से जो पिताजी यानी कि हमारे पापा के छोटे भाई हैं तो हम उनको क्या कहते हैं? चाचा। तो चाचा। पिताजी की बहन, तो पिताजी की जो बहन होती है उसको हम बोलते हैं बुआ। और माँ के पिताजी, जो माँ के पिताजी मतलब तुम्हारी मम्मी के जो पापा हैं उनको हम क्या कहते हैं? नाना जी। तो नाना जी। इसी तरह से माँ के माता जी मतलब जो माँ की मम्मी है उसको हम क्या बोलते हैं? नानी जी। और इसी तरह से माँ के भाई को हम क्या कहते हैं? जो हमारी मम्मी के भाई हैं उनको बोलते हैं मामा। और जो माँ की बहन है, हमारी मम्मी की बहन है, उसको हम बोलते हैं मौसी। तो इस तरह से ये रिश्ते हो गए और इन रिश्तों के नाम, इसको भी आपने ध्यान से करना है, ये एग्जाम में बहुत आता है। अब ये बच्चों आपने ये चित्र ध्यान से देखिए, इसमें दो वृक्ष दिखाए गए हैं। एक शिवानी के परिवार का वृक्ष है फैमिली ट्री, और दूसरा आशा का परिवार वृक्ष है। क्योंकि शिवानी के परिवार में शिवानी के मम्मी पापा, उसकी बहन, उसका भाई, उसके चाचा चाची, दादा दादी सब हैं, तो इसलिए ये सब दिखा रखे हैं। और लेकिन आशा के परिवार में उसके माता पिता और एक छोटी बहन है, तो इसलिए उनको ही दिखा रखा है। क्योंकि दादा दादी सबसे ऊपर दिखाए हैं, फिर उसके बाद उनके बच्चे जो पिताजी हैं आपके या चाचा जी हैं वो दिखाए, फिर उनकी पत्नियां दिखाई गई हैं जो आपकी मम्मी या चाची हैं, उसके बाद फिर उनके बच्चे इस तरह से दिखाए गए हैं। इसी तरह से आशा के परिवार में आशा के पिताजी, उसकी माताजी और आगे उसके बच्चे दिखाए गए हैं। इसी तरह से आपने इस चित्र को ध्यान में रखते हुए अपने घर परिवार का एक इसी तरह का चित्र बनाना है। आपके परिवार में जो, जैसे अगर जो दादाजी हैं उनका चित्र ऊपर चिपकाना है, फिर आगे उनके बच्चे जैसे अपने चाचा जी, ताऊ जी, अपने पिताजी और अपनी मम्मी की फ़ोटो चिपकाने हैं और उसी तरह से फिर आगे उनके बच्चों के फ़ोटो लगाने हैं। दिए गए वृक्ष में अपने परिवार के सदस्यों के नाम लिखो, उनके फ़ोटो चिपकाओ और वृक्ष में रंग भरो और आपने कलर भी भरना है इस पेड़ के अंदर। ग्रीन कलर, यहाँ पर ब्राउन कलर भर देंगे। आगे बढ़ते हुए आइए ये भी करते हैं। मेरा पेज, यहाँ पर मैं ऐसा दिखता हूँ, यहाँ पर आपने फ़ोटो चिपकानी है अपनी। उसके बाद मेरा नाम, यहाँ पर आप अपना नाम लिखेंगे, जो भी आपका नाम है। मेरे पापा का नाम, आपके पापा का नाम लिखना है, क्योंकि सभी बच्चों के पापा अलग हैं, सभी बच्चों का नाम अलग है, इसलिए हम यहाँ पर कुछ नहीं लिख रहे हैं, हम सिर्फ़ आपको समझा रहे हैं कि आपने लिखना क्या है। मेरी मम्मी का नाम, अपनी मम्मी का नाम लिखेंगे। मेरे भाई या बहन का नाम, यहाँ पे अपने भाई या बहन जो भी है उनका नाम लिखेंगे। मेरे मित्र का नाम, आपके जो भी प्यारा मित्र है उसका नाम लिखेंगे। मेरा जन्मदिन, यहाँ पर अपना जन्मदिन लिखेंगे। मेरे पापा का फ़ोन नंबर, अपने पिताजी का फ़ोन नंबर लिखेंगे। मेरा मनपसंद खाना, जो भी आपको खाने में अच्छा लगता है वो आप यहाँ पे लिखेंगे। मेरा मनपसंद खेल, जो भी खेल आपको सबसे अच्छा लगता है वो यहाँ पर लिख देंगे। मेरी खास आदत, तो अपनी खास आदत यहाँ पर लिखेंगे। मेरे घर का पता, और यहाँ पर अपने घर का पता लिख देंगे। अपने घर का चित्र बनाओ या उसका फोटो चिपकाओ। आपने यहाँ पर अपने घर का चित्र बनाना है, ड्राइंग करनी है, या फिर आप अपने घर की कोई फोटो पड़ी है आपके पास तो आप उस फोटो को भी चिपका सकते हैं। अपने घर के बड़ों से पता करो कि जब वे छोटे थे तो उनके घर में कौन कौन व कितने सदस्य रहते थे। आपने अपने घर के बड़े मतलब मम्मी पापा या दादा दादी चाचा चाची से पूछना है कि जब वो छोटे थे तो उनके घर में कौन कौन सदस्य थे और वे क्या क्या काम करते थे, वे कौन कौन से त्योहार साथ मनाते थे, उनके समय में किस त्योहार पर गाया जाने वाला एक गीत भी अपनी कॉपी में लिखना है उनसे पूछकर। क्या तुम्हारे किसी पड़ोसी की तुम्हारे माता पिता या आसपास के लोगों ने मिलकर मदद की है? जैसे आशा के पड़ोस वाली चाची ने उनकी मिठाइयाँ बनाने में मदद की थी, तो इसी तरह से कोई तुम्हारे पड़ोस में रहने वाले किसी व्यक्ति ने या तुम्हारे माता पिता ने किसी की सहायता की है तो उनका बारे में लिखना है। अपने माता पिता से पूछना है कि कब और कैसे मदद की।
कि वो मदद कब की और कैसे करी, किस तरह से मदद की गई उनको, जैसे मिठाइयाँ बनाने में मदद की या किसी शादी फ़ंक्शन में या कोई ज़रूरत के समय रुपया दिया या सामान दिया या किसी के बीमारी की हालत में कोई सेवा की तो किस तरह से वो मदद की तो वो आपने यहाँ पे लिखना है। और इसी के साथ ये हमारा अभ्यास कार्य पूरा हो चुका है। Thank you सभी के लिए।
हमारे चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए सब्सक्राइब का बटन दबाएँ और सबसे पहले वीडियो नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन का बटन दबाएँ।